कम बारिश की वजह से इस साल महाराष्ट्र में चारे का बड़ा संकट खड़ा हो गया है। पानी की कमी के कारण कई जिलों में सूखे की स्थिति पैदा हो गई है। इसके चलते ही चारे की भारी समस्या उत्पन्न हो गई है। सूखे की वजह से ही पशुओं के चारे की समस्या गंभीर होने लगी है। इस बीच अकोला जिले में चारे की कमी को देखते हुए प्रशासन ने एक महत्वपूर्ण निर्णय लिया है। जिले में उत्पादित चारा, मुर्गी फीड एवं टोटल मिक्स राशन को दूसरे जिलों में ले जाने पर रोक लगा दी गई है, ताकि आने वाले समय में जिले में चारे का संकट और बड़ा ना हो। इसके साथ ही निर्देश दिया गया है कि जिले के बाहर के लोगों को चारे की नीलामी की अनुमति न दी जाए, ताकि जिले में चारे की कमी न हो और कानून व्यवस्था की समस्या उत्पन्न न हो। इससे पशुपालक किसानों को थोड़ी राहत मिलती दिखाई दी है। दरअसल राज्य में सूखे जैसी स्थिति के कारण चारे की समस्या गंभीर हो गई है और अब पशुपालकों को चारा खरीदने के लिए इधर उधर भागना पड़ रहा है और उसके साथ ही चारे की कीमतें आसमान छू गई हैं। इससे चारे की भारी कमी देखने को मिली है। शहर में पशुपालकों से सोयाबीन और तूरी चारा ऊंचे दाम पर पशुपालक खरीदने के लिए मजबूर हैं। नतीजा ये है कि ग्रामीण इलाकों में चारा बहुत कम बचा है। ऐसे में अब उसके लिए अतिरिक्त पैसे चुकाने पड़ रहे हैं, जिसके मद्देनजर प्रशासन की तरफ से ये बड़ा निर्णय लिया गया है कि अब जिले में उत्पादित चारा, मुर्गी फीड और टोटल मिक्स राशन को दूसरे जिलों में ले जाने पर रोक लगा दी गई है। Bureau report, market times TV.